Hello everyone, welcome to Studyfy. आज के इस वीडियो सेशन में हम AVL Tree से रिलेटेड क्वेश्चन को यहाँ पर देखेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं कि what is AVL tree. Last video lecture जिसने भी देखा होगा वहाँ पर मैंने बीएसटी का कॉन्सेप्ट बताया था, बाइनरी सर्च ट्री। तो AVL Tree भी सिमिलर है आपका BST, but only difference is कि हम AVL Tree में बैलेंसिंग फैक्टर को लेकर यहाँ पर चलते हैं। और जो बैलेंसिंग फैक्टर आपका रहता है वो रहता है माइनस वन, ज़ीरो और वन के बीच में। यानी कि हर एक नोड है ट्री की, उसका जो बैलेंसिंग फैक्टर है वो तो या तो माइनस वन हो सकता है या ज़ीरो हो सकता है या फिर वन हो सकता है। अब इन केस अगर आपका बैलेंसिंग फैक्टर माइनस वन, ज़ीरो या वन नहीं है तो आपको क्या परफॉर्म करना पड़ता है वहाँ पर, रोटेशंस। रोटेशंस परफॉर्म करके आपको बैलेंसिंग फैक्टर को मेंटेन करना पड़ता है हर एक नोड का। अब जो रोटेशंस है ये आपकी चार टाइप्स की यहाँ पर होती है। एक होता है एल एल यानी कि लेफ़्ट लेफ़्ट, एक होता है आर आर यानी कि राइट राइट, एक होता है एल आर और एक होता है आर एल। ये चार टाइप्स की रोटेशंस परफॉर्म करते हैं अगर आपका बैलेंसिंग फैक्टर माइनस वन, ज़ीरो और वन नहीं है तो। और जो बैलेंसिंग फैक्टर है इसको हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, जो आपकी हाइट रहेगी height of left sub tree minus जो आपकी हाइट रहेगी height of right sub tree. तो बैलेंसिंग फैक्टर को हम कैलकुलेट कैसे करते हैं, जो आपका लेफ्ट सब ट्री होगा उसकी जो हाइट होगी उससे हम माइनस करते हैं जो राइट सब ट्री होगा उसकी हाइट को। तो इस तरह से हम कैलकुलेट करते हैं बैलेंसिंग फैक्टर को। चलिए एग्जाम्पल से समझते हैं कि किस तरह से हम जो है बैलेंसिंग फैक्टर को चेक करते हैं। सपोज आपके पास एक ट्री गिवन है फाइव, सिक्स एंड सेवन। तो जिस तरह से आप बाइनरी सर्च ट्री को कंस्ट्रक्ट करते थे, AVL Tree को भी आप उसी तरह से कंस्ट्रक्ट यहाँ पर करेंगे। अब यहाँ पर हम सीखते हैं कि किस तरह से हम बैलेंसिंग फैक्टर को निकालते हैं। जैसे यहाँ पर आपके पास सेवन नोड है, सेवन के ना तो यहाँ पर लेफ्ट में कोई सब ट्री है ना यहाँ पर राइट में कोई सब ट्री है, तो यहाँ पर इसका जो बैलेंसिंग फैक्टर है वो कितना होगा, ज़ीरो। ठीक है, इसी तरह से जो सिक्स है यहाँ पर चेक करिए, इसका जो लेफ्ट नोड है यहाँ पर कुछ भी नहीं है, तो यानी कि height of left sub tree यहाँ पर कितनी है, ज़ीरो। ज़ीरो माइनस अब जो इसका राइट सब ट्री है वो है आपका सेवन, यानी कि इसकी हाइट कितनी है, वन। तो इस तरह से इसका जो बैलेंसिंग फैक्टर है सिक्स नोड का, इसका कितना आता है, माइनस वन। अब कैलकुलेट करते हैं नोड नंबर फाइव का बैलेंसिंग फैक्टर। इसकी जो लेफ्ट सब ट्री है यहाँ पर कोई भी नोड नहीं है, तो लेफ्ट सब ट्री की हाइट कितनी आ जाएगी, ज़ीरो माइनस, अब देखिए इसकी राइट साइड में कौन कौन से नोड है, एक सिक्स है और एक सेवन। तो अगर इसकी हाइट कैलकुलेट की जाए तो ये आपका लेवल।
लेवल ज़ीरो रहता है और ये आपका लेवल वन रहता है। तो वन टू कितने लेवल से टू, तो ज़ीरो माइनस टू तो कितना हो जाएगा यहाँ पर माइनस टू। तो इसका जो बैलेंसिंग फैक्टर है वो कितना आ जाएगा माइनस टू। तो जब भी आपका balancing factor minus one, zero और वन से कुछ और आता है तो आप रोटेशंस परफॉर्म करते हैं। अभी लेटर में रोटेशंस भी देखेंगे किस तरह से हम रोटेशंस करते हैं। अभी के लिए मैं आपको सिर्फ बैलेंसिंग फैक्टर को कैलकुलेट करना सिखा रहा हूँ। अब देखिए एक और एग्जांपल देखते हैं, फाइव, फोर और थ्री। इस तरह से हमने एक ट्री यहाँ पर लिया, बाइनरी सर्च ट्री। अब इसका बैलेंसिंग फैक्टर है ज़ीरो, क्योंकि इसके ना तो लेफ्ट में कोई सब ट्री है ना राइट में, तो लेफ्ट माइनस राइट कितना हो जाएगा ज़ीरो। इसी तरह से फोर का लेफ्ट में इसके एक नोड है तो वन माइनस, और राइट में इसके कोई भी नोड नहीं है तो वन माइनस ज़ीरो वो हो जाएगा आपका वन। तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना है वन। इसी तरह से फाइव का बैलेंसिंग फैक्टर कितना आएगा, इसके लेफ्ट सब ट्री में कितने नोड्स है वन, इस लेवल पर एक है, इस लेवल पर एक है, तो वन टू, तो इसका लेफ्ट में कितना हो जाएगा टू माइनस, अब राइट में इसका कोई भी नोड नहीं है तो हो जाएगा ये ज़ीरो, तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना आता है प्लस टू। इस तरह से। अब देखिए यहाँ पर भी बैलेंसिंग फैक्टर ना तो माइनस वन है ना ज़ीरो है और ना ही वन है, तो इस वाले ट्री में भी हम रोटेशंस परफॉर्म करेंगे। ठीक है, I hope आपको बैलेंसिंग फैक्टर कैलकुलेट करना आया होगा। अब हम रोटेशंस देखते हैं कि अगर आपका balancing factor minus one, zero और वन नहीं आ रहा तो हम रोटेशंस किस तरह से करते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, अगर आपके पास इस तरह से मान लो ट्री गिवन है फाइव, सिक्स एंड सेवन। सबसे पहले हम बैलेंसिंग फैक्टर यहाँ पर निकालेंगे। यहाँ पर देखिए इसका बैलेंसिंग फैक्टर आ जाएगा ज़ीरो, इसका आ जाएगा माइनस वन और इसका आ जाएगा माइनस टू। तो यहाँ पर देखिए इसका जो बैलेंसिंग फैक्टर है वो ना माइनस वन है ना ज़ीरो है ना वन है, तो इससे डिफरेंट इसका बैलेंसिंग फैक्टर है, तो इसमें हम रोटेशन यहाँ पर परफॉर्म करेंगे। अब क्वेश्चन अराइजेस कौन सी रोटेशन यहाँ पर परफॉर्म होगी। अब देखिए फाइव से हम किस साइड को जा रहे हैं, राइट साइड, और यहाँ पर भी कौन सी साइड है, राइट साइड। तो यहाँ पर कौन सी रोटेशन परफॉर्म होगी, आर आर। जब भी आपकी आर आर रोटेशन परफॉर्म होगी हम अपना जो नोड है इसको एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे, एंटी क्लॉकवाइज, ये याद रखना है आपने। अब जब ये एंटी क्लॉकवाइज रोटेट होगा आपका जो नोड है वो कुछ इस तरह से रोटेट होके बनेगा, इस तरह से। अब हम बैलेंसिंग फैक्टर चेक करते हैं, इसका कितना हो जाएगा ज़ीरो, क्योंकि इसके लेफ्ट में और राइट में कुछ भी नहीं है, इसका भी हो जाएगा ज़ीरो, इसका हो जाएगा यहाँ पर लेफ्ट में इसका वन नोड है तो वन माइनस राइट में भी कितना नोड है वन। अब इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो गया ज़ीरो। अब ये जो है आपका AVL Tree यहाँ पर बन गया आफ्टर रोटेशन। आफ्टर रोटेशन इसका बैलेंसिंग फैक्टर कितना हो गया ज़ीरो। इस तरह से, तो इस तरह से करते हैं हम आर आर रोटेशन। अब एग्जाम्पल लेते हैं लेफ्ट लेफ्ट रोटेशन का। मान लो इस तरह से आपके पास एक ट्री गिवन है, अब देखिए इसका बैलेंसिंग फैक्टर है ज़ीरो, इसका कितना है वन और इसका है टू। तो यहाँ पर इसका बैलेंसिंग फैक्टर है टू। तो यहाँ पर नोड कैसी थी, लेफ्ट सब ट्री में, और यहाँ पर भी नोड कैसी थी, लेफ्ट सब ट्री में। तो यहाँ पर कौन सी रोटेशन परफॉर्म होगी, LL रोटेशन, ठीक है। तो जब भी LL रोटेशन परफॉर्म होगी हम अपनी जो नोड है इसको क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेंगे। तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जब इस नोड को मूव करेंगे तो ये हो जाएगा थ्री, ये इस तरह से मूव करेगी और ये इस तरह से, देखिए इस तरह से हम यहाँ पर रोटेट करेंगे इस तरह से। अब इसका बैलेंसिंग फैक्टर ज़ीरो, इसका ज़ीरो और इसका वन माइनस वन वो हो जाएगा ज़ीरो। सिमिलरली इसी तरह से हम LR रोटेशन परफॉर्म करते हैं और RL रोटेशन परफॉर्म करते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल हम ले रहे हैं यहाँ पर टेन और यहाँ पर है ट्वेल्व और यहाँ पर है इलेवन, इस तरह से। अब देखिए इसका बैलेंसिंग फैक्टर है कितना, ज़ीरो, और इसका कितना है वन, और इसका बैलेंसिंग फैक्टर आ जाएगा माइनस टू, क्योंकि लेफ्ट में इसके कुछ भी नहीं है इस साइड को, तो zero minus two, two level से क्योंकि, तो इसका बैलेंसिंग फैक्टर हो जाएगा माइनस टू इस तरह से। अब ये जो है ये कैसा बन गया है आपका यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर, ना तो माइनस वन है ना ज़ीरो है यहाँ ना वन है, तो इसको भी हमें रोटेट करना पड़ेगा। तो क्वेश्चन अराइजेज ये किस तरह की रोटेशन है। देखिए यहाँ से अगर हम चल रहे हैं तो ये है हमारा राइट साइड और यहाँ पर हम चल रहे हैं लेफ्ट साइड। अब हमें पता लग गई कौन सी रोटेशन परफॉर्म हो रही है, RL रोटेशन. और जब भी RL रोटेशन परफॉर्म होगी हम सबसे पहले RR rotations perform करेंगे। देखिए जब भी RL रोटेशन परफॉर्म होगी हमारी दो रोटेशंस होगी, सबसे पहले होगी RR और उसके बाद RR रोटेशन परफॉर्म होगी। RR सबसे पहले क्यों होगी, क्योंकि क्योंकि आपका जो फर्स्ट नोड है वो राइट साइड को है, तो हम इसमें RR रोटेशन सबसे पहले परफॉर्म करेंगे। जैसे ही RR रोटेशन परफॉर्म करेंगे आपकी जो ट्री है वो कुछ इस तरह से बन जाएगी, टेन इलेवन ट्वेल्व। अब जो RR रोटेशन है ये आपको परफॉर्म करनी आ गई, तो RR रोटेशन जब भी आती है तो हम एंटी क्लॉकवाइज मूव करते हैं, तो ये कुछ इस तरह से बन जाएगा इलेवन टेन एंड ट्वेल्व, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर बैलेंसिंग फैक्टर आपका यहाँ पर कितना आ रहा था, माइनस टू, इसीलिए हमें एक बार और RR रोटेशन परफॉर्म करनी पड़ी। तो याद रखना जब भी RL और LR rotations आपके पास आएगी आपकी रोटेशन हर बार दो टाइम्स होगी, ठीक है। इतना बस आपको याद रखना है।